फ्रेंड आज हम बचे वे रात के बासी चावल का बहुत ही चटपटा सा क्रिपसी क्रिपसी स्नेक्स लेके आ गए हैं जो आप चावल बच जाता है और उसे आप फेक देते हैं तो इस वीडियो को इस रेश्पी को देखने के बाद आगे सा पैसा नहीं करेंगे आप उसका य जोड़ी बनाना पॉसिबल भी नहीं होता है तो मेरा चावल बच गया था तो इसमें नमक डाल लिया है और इसमें थोड़ा साथा चमच जीरा डाल लेंगे और चावल को फोड़कर अच्छे से मिक्स कबना इसे मसल मसल के चाहे तो इसे आप ग्राइंडर जायर में डालकर है चला भी सकते है बटा जम इसे हाथ से भाई के इस तरीके से आप बना के इससे आफ रखें कि सुखा के जब आप का जीरी करें चपट खाने का तो इसे आप फ्राइड कर खा़ सकते यह से एसे ही सेकर खा सकते हैं लैक्स के रूप में और आपका वेस्ट भी नहीं होगा और महीने भर चलेगा आप एक बार बना कर रख लीजिए जब मन करें तब इसको खाईए तो खुब हातों से मसल मसल के नमक मिर्ची को मिला लेना है चावल एक दम थोड़ा सा पिस भी जाए हातों से और आपको दिकत लगे तो इससे आप मिक्सर में चला लेजेगा थोड़ा चोटा पार्ट लेंगे हातों से चप्टा कर देंगे कि जल्दी सुख भी जाता है और यह फूलता भी बहुत अच्छे से तो इस तरीके से आप बना के सुखा के श्टोर करके रख सकते हैं आप जब आपका मन करें तब इसे आप फ्राई करके या भून के ऐसे भी से इंज चावल भी वेस्ट नहीं होगा और इसका यूज भी हो जाएगा तो चली आज इसे आप इसी तरीके से बनाएंगे रोज-्रोज इसकी रेश्पी तो मना नहीं सकते हैं औरो रोज-रोज एक कि चावल का अलग-अलग रेश्पी बनाएंगे बच्चे उतना खाते भी नहीं आप भी बूर हो जाते हैं टाइम भी नहीं मिलता इसे बनाने के लिए रेस्पी को तो ऐसे में इस तरह बचे वे चावल का आप प्रियोग कर सकते हैं तो देख सकते हैं मैंने पूरी थाली में इसे बना लिया है बच्चा था तो दूसरी थाली में रख लिया है इसे इस तरी कंटीनर में रख लें और जब आपको जीर करें इसे फ्राइब करके खा सकते हैं या नमक डाल के थोड़ा सा नमक में इसे भूजा के तरफ भूज सकते हैं तो मैंने पालेज भी बचा था चावल तो इसे बना के रख लिया था और आज भी बनाया है यह अगर धूप कड़ी होगी तो आपका एक दिन में रेडी हो जाता है वरना दो दिन की धूप दिखा ले तो चलिए इसे फ्राइब कर लेते हैं तो इदर कड़ाई में हमने तेल गरम उने के लिए तेल अच्छा गरम होना चाहिए और ज्यादा तेल में इसे फ्राइब करेंगे निजड़ तो ड्यालते ड्यालते यह फूल के ऊपर आ जयता है एकदम कृपकृ करारा करारा मैंने थोड़े से तेल में तल करे supplies है भरे के आपका दिखाया है ब्रोड देल जाएत् तेल में तलेंगे और तेंडम हाई गरम हो ठेस्ट पूछि नहीं पैसे जीरा ऐसे ही और मेरा विडियू पसंद आएगए कर दीजेगा और आपने दोस्तों प्रहा सिर ऑब मेरे चेनल पे नए हो तो चेनल को सस्क्राइब कर ws करके बेल आइकन के घंटी को भी प्रेस कर लिजेगा ताकि इस तरह की जब भी कोई वीडियो अप्लोड हो तो उस वीडियो का उस रेस्पी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जा सके और उस रेस्पी का आप लुक्त उठा सके फ्रेंड तो गाइज इसी तरह की मैदार मैदार रेस्पी देखने के लिए मुझे कमेंट भी कीजेगा और मैंने चैनल को सस्क्राइब करके रखिएगा जब भी कोई वीडियो अप्लोड करूंगी तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाएगा उस रेस्पी को आप इंज्वाई कर सकेंगे तो हम चावल को फ्राइब कर लेंगे आप सिर्फ चाहें तो चावल को ऐसे ही फोर दे उसका जो बना वुआ होता है डेला टाइप का तो उसे फोर कर नमक भी मिला के मिर्ची मिला कर सभा सकते हैं अब दीशी नमक डालके जब शुखे नें तो भूजा के रुप मे सुखे स्नेक्स के रूप में उसको प्रयों कर सकते हैं तो देख सकते हैं मेरा चावल का चीप्स बनके रेडियम में इदर तल दाल लेते हैं तो चलिए डाल लेते हैं उपर से मसाले थोड़े से चटपटे और बनाने के लिए इसमें हम चटपटा बनाने के लिए इससे थोड़ा सा डालेंगे आधा चमच भूना हुआ जीरा भूना हुआ जीरा डाल सकते हैं मैगी मसाला डाल सकते हैं ट्रमाइटो पाउडर मैंने उसमें भी डाला है इस बात का ख्याल लखिएगा ज्यादा तीका ना हो जाए और चाय तो इसमें आमचुर पाउडर डाल सकते हैं या जाल जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं और इन सभी चीजों को डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करके लिजे इसे तलका चाए के साथ इन्जोकर कर सकते हैं बहुत कुर्खुरा है और चटपटा बी है कृपिस है इस तरह से आप उसको थाल कर बात के अब हफ्ते पार ऑफ्ते बर कर सकते हैं वरना तो सुफा के इसे ड्राइं कर महीनों इसको इसको आहग सते हैं तो गाइस Jaande मेने वी SP के साथ ततर के लिए नमस्कार बाई बर्टिक के यार